सोनी चीवी के पॉपलर हिस्टोरिकल शो पेश्वा बाजी राओं में आज उका है कहानी में एक नया ट्विस्ट अब तक हमने देखा कि किस तरहा दोनों ही किनारों पर घर वापसी की तयारिया हो रही है जहां बाजी राओ और उनकी पल्टन घर लौचने की तयारिया कर रही है वहीं दूसरी तरह इनके घरों में इनके स्वागत की तयारिया हो रही है पिछले एपिसोड में हमने देखा कि किस तरहा गोठिया बाजी राओ से दिल और प्यार महुबत की बाते करते हैं लेकिन हमारे बाजी राओ ठहरे युद्धा. यह कहते हैं कि इन्हें युद्ध और स्वराज के अलावा और कोई चीज नहीं चचती. जब गोग्या इंसे पूछते हैं कि क्या इन्हें काशी बाई की याद नहीं आती? तब बाजी राव उन्हें कहते हैं कि उन्होंने कभी काशी बाई के साथ कोई प्यारी याद बिताई ही नहीं जो उन्हें याद आ सके इससे साफ जाहिर होता है कि बाजी राव काशी बाई से प्यार नहीं करते हैं वहीं दूसरी तरफ बेचारी काशी बाई बाजी राओ के इंतजार में हर पल गिन रही है। वो चिन्मा जी की पतनी यानी रत्मा के साथ अपनी बाते शेयर कर रही है। राधा बाई अपनी दोनों ही बहूँ के लिए गहने चूस करती हैं और ये दोनों गहने चुंते वक्त बाते कर रही होती है। इसी बीच काशी बाई अपनी पती बाजी राओ की याद में हो जाती है। लेकिन ये देखना इंट्रेस्टिंग होगा कि क्या काशी बाई इस बाद से अंजान है कि बाजी राओ उनसे प्यार नहीं करते है। वहीं दूसरी तरत इस कहानी में मस्तानी की भी एंट्री होने वाली है। आपको कैसे लगी ये स्टोरी कमेंट कीजे और इस कहानी में और क्या होता है ये जानने के लिए सब्सक्राइब करें हमारा चानल टीवी प्राइम टाइम हिंदी।